कंबोडिया की रहने वाली एक महिला इन दिनों खूब चर्चा में है। दरअसल इस महिला ने एक गाय को अपना मरा हुआ पति मानकर उससे शादी कर ली है। महिला का मानना है कि उसके स्वर्गवासी पति ने गाय के रूप में जन्म लिया है। एक खबर के मुताबिक कंबोडिया के क्रांति प्रांत में रहने वाली चौहत्तर साल की खिम हैंग ने गाय से शादी कर ली। महिला का मानना है कि गाय की सारी विशेषताएँ उसके स्वर्गवासी पति की ही तरह हैं। वैसे महिला की गाय के साथ शादी का कोई वीडियो तो नहीं है, लेकिन गाँव के बहुत से लोग इस बात का दावा करते हैं कि उन्होंने शादी देखी है और वे उसमें शामिल भी हुए हैं। जब गाय पैदा हुई तो महिला उसके साथ काफ़ी वक्त बिताती थी, तब गाय का उसका हाथ और चेहरा चाटती रहती थी। कई बार तो वो उसके मुँह पर किस भी कर लेती थी। खिम ने बताया कि गायें उन्हें वैसे ही प्यार करती है जैसे उनके पति उन्हें प्यार किया करते थे, इसलिए उनको लगता है कि वो कोई और नहीं उनके पति हैं जो फिर से उनके लिए लौट आए हैं। खिम हैंग अब इस गाय को ही अपना पति समझकर प्यार करती है। यहाँ तक कि उसने गाय को अपने पति का वो तकिया भी दे रखा है जो उसके पति इस्तेमाल किया करते थे। महिला और गाय पूरा समय साथ में बिताते हैं। खिम ने अपने बच्चों को भी उस गाय को अपना पिता मानने के लिए बोल दिया है। उनके बेटे भी अब इस बात पर यकीन करने लगे हैं कि गाय उनके पिता ही है, इसलिए वो भी गाय की बहुत सेवा करते हैं। खिम ने बच्चों से कहा कि अगर उनकी मौत भी हो जाती है तो वे लोग गाय का अच्छे से ध्यान रखें, उसे कभी ना बेचें, अच्छे से उसकी देखभाल करें जैसे खिम खुद करती है। और जब गाय की मौत हो जाए तो उसका अंतिम संस्कार भी एक इंसान की तरह ही किया जाए। ऐसे और वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।